चीन से निकले कोरोना वायरस ने जहां एक और पूरी दुनिया में तबाही मचा दी है, वहीं चीन इस बात से हमेशा झुटलाता रहा कि कोरोना वायरस उसी के देश में पैदा हुआ है। हालांकि चीन ने अब इस बात को स्वीकार कर लिया है कि उसने कोरोना वायरस को लेकर दुनिया के आगे झूठ परोसा था। जी हाँ, मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो चीन ने यह मान लिया है कि उसने कोरोना वायरस के शुरुआती सैंपल नष्ट करवा दिए थे। दरअसल शुक्रवार को चीन के नेशनल हेल्थ कमीशन के सुपरवाइजर लियू डेंगफेंग ने बताया कि 3 जनवरी को चीन की सरकार ने आदेश जारी किया था कि अनाधिकृत लैब से कोरोना वायरस के सैंपलों को नष्ट किया जाएगा। गौरतलब है कि अमेरिका पहले से ही चीन पर कोरोना वायरस की सच्चाई छुपाने का आरोप लगाता रहा है। वहीं पिछले महीने अमेरिका के विदेश मंत्री ने दावा किया था कि चीन ने वायरस के सैंपल नष्ट किए, जिसे चीन ने अब मान लिया है। वहीं अपनी सफाई में चीन ने यह भी कहा कि चीन ने छुपाने के पीछे मकसद से वायरस के सैंपल नष्ट किए। लियू डैंगफेंग ने कहा कि लैब में बायोलॉजिकल सुरक्षा और आगे कोई दूसरा हादसा न हो जाए, इसलिए वायरस को खत्म करने को कहा गया। अमेरिका द्वारा लगाए गए आरोपों का खंडन करते हुए चीन के स्वास्थ्य कानूनों के तहत उन्हें वायरस को खत्म करना था। हमने छुपाने के मकसद से वायरस के सैंपल नष्ट नहीं किए।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.